तो अब हम QuickBook के अंदर जो है वो अपने Depreciation के टॉपिक को जो है वो डिस्कस करेंगे और मैंने इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए जो है वो दो एग्जांपल्स जो है वो लिए हैं, जिसके अंदर एक एग्जांपल में जो है मैं Laptop को परचेज कर रहा हूं और मैं ये कंसीडर कर रहा हूं कि जो हमारी Depreciation है वो जो है वो स्ट्रेट लाइन मेथड से है, और एक एग्जांपल के अंदर जो है मैं व्हीकल्स को जो है वो परचेज कर रहा हूं और ये अज्यूम कर रहा हूं कि उसके लिए जो Depreciation है वो Reducing Balance Method के ऊपर है। तो सबसे पहले आप ये देखें, यहां पर आपको एक परचेज इनवॉइस नजर आ रही है जिसके अंदर हम फर्स्ट अक्टूबर को जो है एक परचेज कर रहे हैं Laptop, जिसकी डिटेल्स जो हैं वो यहां पर हमें स्क्रीन के ऊपर दी हुई हैं कि वो वन थाउजेंड का Laptop है, ट्वेंटी परसेंट उसके ऊपर वैट है और उसकी टोटल अमाउंट वैट को इंक्लूड करके ट्वेल्व हंड्रेड है। और यहां पर हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि जो Laptop है उसकी जो सॉल्वेज वैल्यू है वो जीरो है और वो पूरे का पूरा डेप्रिशिएट हो जाएगा एक साल के अंदर अंदर, यानी हमने इसको एक साल के अंदर ही जो है वो डेप्रिशिएट करना है। अब हम चलते हैं अपनी QuickBook की स्क्रीन की तरफ। यहां पर आ जाते हैं हम QuickBook पे। यहां पर हम आ गए चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर। सबसे पहला काम हमें ये करना है कि ये वाला जो हमारा Laptop है, हमने इस Laptop को जो है वो ऐड करना है। तो यहां पर हम आते हैं और यहां पर आके देखते हैं कि हमारा जो Computer Equipments हैं उनका कोड कौन सा है। Computer Equipment का कोड है थ्री जीरो फाइव। तो सबसे पहले यहां पर आके मुझे एक न्यू अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। आप चाहें तो आप इस Laptop को Computer Equipment के अंदर भी डाल सकते हैं, लेकिन बेहतर यह है कि आप एक अलग-अलग अकाउंट बना लें और इसके सब अकाउंट बना लें Computer Equipment का, ताकि आपके पास एक ट्रैक रिकॉर्ड रहे। तो हम इसी तरह करेंगे। सबसे पहले यहां पर हम न्यू में जाते हैं। न्यू में जाने के बाद जो है हम एक अकाउंट जो है वो क्रिएट करेंगे। ये मेरे सामने जो है कि कहते हैं एक स्क्रीन ओपन हो गई है। यहां पर सबसे पहले वो पूछ रहा है कि अकाउंट का नेम क्या है। यहां पर मैंने अकाउंट का नेम जो है वो लिख दिया कि मेरे पास ये जो है ये डेल का Laptop है। अकाउंट नंबर मेरे पास क्या है, यहां पर थ्री जीरो फाइव Computer Equipment का कोड था, तो यहां पर मैं थ्री जीरो फाइव ए कर देता हूं और इसको जो है मैं एक सब कॉन्ट्रैक्ट सब अकाउंट जो है वो बना देता हूं। ये सब अकाउंट किसका होगा, Computer Equipment का जो है वो अकाउंट होगा। ये मेरे पास सब अकाउंट है Computer Equipment का, तो यहां पर मैं आ जाता हूं और ये सब अकाउंट हो जाएगा Computer Equipment का। ठीक हो गया, ये Computer Equipment का सब अकाउंट हो गया। अब इसकी अकाउंट टाइप जो है वो अकाउंट टाइप क्या है, ये हमारे पास टेंजिबल एसेट है, यहां पर आ गया। और इसके अंदर जो डिटेल टाइप होगी यहां पर हमारे पास एक्यूमुलेटेड Depreciation, इसकी जो है वो Depreciation होती है, ये एक्यूमुलेटेड Depreciation आ गया। इसका जो डिफॉल्ट टैक्स कोड है वो हम यहां पर रख देते हैं ट्वेंटी परसेंट और इसकी ओपनिंग बैलेंस इसका कोई भी नहीं है। और इसकी डिस्क्रिप्शन में हम क्या कर देते हैं, हम यहां पर आते हैं और ये जो पूरी इसकी डिस्क्रिप्शन दी हुई है कि ये सिक्सटीन जी बी रैम है और ये जो इसकी एस एस डी वगैरह है सब कुछ यहाँ पर कॉपी करते हैं और यहाँ पर आके जो है डिस्क्रिप्शन में इसको कॉपी पेस्ट कर देते हैं और यहाँ पे आके इसको सेव कर देते हैं। तो ये हमने एक अकाउंट जो है वो क्रिएट कर लिया। अब यहाँ पर जो है दोबारा से ये हमने पेरेंट अकाउंट पूछ रहा है तो यहाँ पर हम आ जाते हैं और ये हमने Computer Equipment सेलेक्ट किया था, ये Computer Equipment सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर आके इसको सेव कर देते हैं। ये हमने एक अकाउंट जो है अब अपना क्रिएट कर लिया है Laptop के नाम से Computer Equipment के नीचे। जैसे आप ये देखें, यहाँ पर अब जब मैं आऊंगा तो ये देखें, ये मेरे पास Computer Equipment है और ये Computer Equipment के नीचे ये इसका सब अकाउंट मेरे पास यहाँ पर आ रहा है। अब हम यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर आके अब हम अपने लिए जो है वो क्या करते हैं, एक परचेज इनवॉइस जो है वो क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इसको नाम को कॉपी करता हूँ और परचेज इनवॉइस जो है वो क्रिएट करता हूँ। यहाँ पर मैं बिल में आ जाता हूँ और बिल क्रिएट कर देता हूँ। ये मेरे पास सप्लायर है टेक वर्ल्ड का, टेक वर्ल्ड लिमिटेड के नाम से जो है मेरे पास ये एक सप्लायर है। ये मैंने सप्लायर को जो है वो ऐड कर लिया। अब उसके बाद यहाँ पर अगला काम क्या है, यहाँ पर अगला काम मेरे पास ये बाकी उसकी डिटेल पूछ रहा है, ये डिटेल हम यहाँ पर नहीं डालते, इसको क्लोज कर देते हैं। अब अगली डिटेल्स की तरफ आते हैं। ये हमने फर्स्ट अक्टूबर को परचेज किया है और इसकी ड्यू ऑन रिसीट है। यहाँ पर जो इसकी डेट है वो डेट हमारे पास है फर्स्ट अक्टूबर, इसकी ड्यू डेट भी हमारे पास फर्स्ट अक्टूबर है। ठीक हो गया। ये इसका जो बिल नंबर है, इनवॉइस नंबर इसका ये है, इसको यहाँ से हम कॉपी करते हैं। मैं सिंपल जो है सिर्फ एक बिल जो है वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस टाइम। यहाँ पर आके हम इसको पेस्ट कर देते हैं। अब उसके बाद जो है यहाँ पर आके हम अब यहाँ पर कैटेगरी में आ जाते हैं और कैटेगरी में आके जो हमने एक अकाउंट क्रिएट किया था थ्री जीरो फाइव ए का, उसके अंदर हम इसको डाल देते हैं। ठीक हो गया, ये हमारे पास आ गया। इसकी जो है वो डिस्क्रिप्शन हमारे पास क्या है, ये इस आइटम की डिस्क्रिप्शन है, ये हम इसको यहाँ पर जो है वो कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर डाल देते हैं। ठीक हो गया। यहाँ पर इसकी अमाउंट है, अमाउंट हमारे पास क्या आ रही है वन थाउजेंड। यहाँ पर हम इसकी अमाउंट लिख देते हैं वन थाउजेंड। ठीक है, वैट कोड हमारे पास जो है वो ट्वेंटी परसेंट है। तो ये आप देखें यहाँ पर मेरे पास जो है वो बिल जो है वो क्रिएट हो गया है और यहाँ पर मैं सेव एंड न्यू पे क्लिक कर देता हूँ। तो अब ये मैंने जो है क्या कहते हैं एक बिल रिकॉर्ड कर लिया। Something is not quite right, यहाँ पर हम देख लेते हैं you must select a supplier. तो यहाँ पर हम सप्लायर भी सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर हमने एक सप्लायर सेलेक्ट किया था टेक, क्या हमारे पास सप्लायर था, यहाँ पर आ जाते हैं टेक वर्ल्ड लिमिटेड, ये हमारे पास एक सप्लायर था, इसको दोबारा से एक दफा ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर आ जाते हैं, उस टाइम ऐड नहीं हुआ होगा। यहाँ पर टेक वर्ल्ड लिमिटेड पे आ जाते हैं, ये हमने सप्लायर को जो है वो ऐड कर लिया और यहाँ पर आके हमने इसको जो है वो सेव कर लिया। तो ये मेरे पास अब सप्लायर भी ऐड हो गया और यहाँ पर मैं सेव एंड न्यू पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये मेरे पास जो है वो बिल रिकॉर्ड हो गया है। अब यहाँ पर मैं चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर आ जाता हूँ और चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर आके अपनी स्क्रीन को जो है वो रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पर आके मैंने स्क्रीन को जो है वो रिफ्रेश किया और अभी मेरे पास जो है वो चार्ट ऑफ अकाउंट दोबारा से जो है वो शो होंगे, जिसके अंदर मेरा जो Computer Equipment जो मैंने अभी ऐड किया है वो मुझे यहाँ पर जो है वो शो हो जाएगा। तो ये आप ये देखें, यहाँ पर मेरे पास ये Computer Equipment है और Computer Equipment के अंदर ये मुझे अमाउंट जो है वो शो हो गई है। अब इसकी डिटेल टाइप में आप ये देखें, यहाँ पर हमने एक्यूमुलेटेड Depreciation को जो है वो सेलेक्ट किया था यहाँ पे, जबकि इसकी detail type other tangible assets बनती है। तो यहाँ पर हम जाके इसको एडिट करते हैं।
यहाँ पर जाके इसको एडिट कर लेते हैं। इस तरीके से हम अपनी कोई भी अकाउंट की डिटेल्स वगैरह जो होंगी वो उसको एडिट कर सकेंगे। तो ये टेंजिबल एसेट है और इसकी डिटेल टाइप में आके ये हमारे पास अदर टेंजिबल एसेट जो है उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और इसको जो है वो सेव कर देते हैं। तो ये हमने इसकी डिटेल टाइप जो है वो यहाँ पर अपने पास जो है उसको अपडेट कर दिया है। अब आप देखें यहाँ पर हमारे पास डिटेल टाइप जो है वो इसकी ऐड हो गई है और ये हमारे पास अदर टेंजिबल एसेट्स के अंदर जो है वो आ गया है। अब एक चीज तो ये हो गई कि हमने Computer Equipment को जो है वो रिकॉर्ड कर लिया। अब यहाँ पर मैं आपको एक और चीज भी जो है वो दिखा देता हूं कि यहाँ पर आप देखें कि यहाँ पे एक्यूमुलेटेड Depreciation, ये देखें यहाँ पर एक्यूमुलेटेड Depreciation है ऑफ Computer Equipment की। तो यहाँ पर आप देखें इसका बैलेंस जो है वो यहाँ पर हमारे पास क्या शो हो रहा है, जीरो शो हो रहा है। अब आप यहाँ पर एक चीज देखें, या तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप इस Laptop के लिए इसकी एक्यूमुलेटेड Depreciation का अकाउंट भी अलग से बनाएं, या तो आप ये काम कर सकते हैं, या आप ये कर सकते हैं कि जो accumulated depreciation office Computer Equipment का अकाउंट है उसी के अंदर जो है ना वो आप अपनी Depreciation को जो है वो चार्ज कर देना है। तो अभी के लिए हम इसी के अंदर जो है वो उसको चार्ज करेंगे। अब हम क्या काम करते हैं, अब हम यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर आके देखते हैं कि वो हमें अब ये कह रहा है कि आप ये एज्यूम करें कि आपका जो Laptop है उसकी सॉल्वेज वैल्यू जीरो है और ये एक साल के अंदर पूरा डेप्रिशिएट हो जाएगा। और हम इस एग्जाम्पल के अंदर ये कंसीडर कर रहे हैं कि जो हमारी Depreciation है वो स्ट्रेट लाइन से है। तो इसका मतलब है कि जो हमारी Depreciation पर मंथ बनेगी, हजार रुपए का जो है ये इक्विपमेंट है और ये एक साल के अंदर फुली डेप्रिशिएट हो जाएगा, तो तकरीबन eight thirty three three, eight thirty three point three three pound जो है ये हमारे पास जो है पर मंथ Depreciation जो है वो बनेगी। अब हम इस Depreciation को जो है वो रिकॉर्ड करते हैं। ये हमने खरीदा कब था? ये हमने खरीदा था फर्स्ट अक्टूबर को, यानी जो इसकी पहला Depreciation का मंथ होगा वो अक्टूबर होगा, यानी हर मंथ के एंड पे जो है ये रिकॉर्ड हो जाएगा। अब इसके लिए हम क्या काम करते हैं, क्योंकि Straight Line Depreciation है और हर मंथ एक ही Depreciation अमाउंट होगी, तो हम एक रेकरिंग और रिपीटिंग जेवी जो है उसके थ्रू जो है अपनी Depreciation को रिकॉर्ड करते हैं। तो यहां पर हम आ जाते हैं और यहां पर आके रेकरिंग ट्रांजैक्शन में आते हैं और आप ये देखें यहां पर रेकरिंग ट्रांजैक्शन में आने के बाद यहां पर रेकरिंग ट्रांजैक्शन में कैसे आते हैं, यहां पर आपने इधर चले जाना है राइट हैंड साइड पे जो आपके पास बना हुआ है सेटिंग्स का बटन, और यहाँ पर आके ये रेकरिंग ट्रांजैक्शन है इसमें आप आ जाएंगे। तो ये मैं इस टाइम रेकरिंग ट्रांजैक्शन की स्क्रीन पे हूँ और यहाँ पे रेकरिंग ट्रांजैक्शन पे आने के बाद आपने न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद आपने ट्रांजैक्शन टाइप में जनरल एंट्री को सेलेक्ट करना है और ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर ओके पे क्लिक करने के बाद जो है आपके पास एक रेकरिंग ट्रांजैक्शन की जो है जनरल एंट्री के लिए स्क्रीन जो है वो ओपन होके आ जाएगी। अब ये देखें ये स्क्रीन मेरे पास यहाँ पर ओपन होके आ गई है। इस टेम्पलेट का आप नाम जो है वो क्या रखना चाहते हैं, मैं इस टेम्पलेट का नाम रखना चाहता हूं Depreciation, यानी कि मैं Depreciation रिकॉर्ड कर रहा हूं। अब ये कब रिकॉर्ड हो, मंथली रिकॉर्ड हो, किस डेट को रिकॉर्ड हो, मंथ के आखिरी डे में, यानी हर मंथ को लास्ट डे के अंदर जो है ये रिकॉर्ड हो जाए। और ये कब रिकॉर्ड हो, ऑफ एवरी वन मंथ, हर मंथ रिकॉर्ड हो। और इसकी जो स्टार्ट डेट है वो स्टार्ट डेट इसकी क्या होनी चाहिए, 31 अक्टूबर इसकी स्टार्ट डेट होनी चाहिए। यहां पर आप देखें ये बाय में आपकी एंड डेट जो है वो एंड डेट आपकी आ जाएगी जो कि आपकी बनेगी थर्टीएथ सितंबर। आप यहां पर आ जाएं, यहां पर आके आप थर्टीएथ सितंबर 2025 को जो है वो सेलेक्ट कर लें, ये आपकी एंड डेट बनती है। और उसके बाद यहां पर अब आपकी जो है वो Depreciation जो है वो चार्ज होगी। यहां पर आके आप करेंगे Depreciation एक्सपेंस जो है ये आपका Depreciation एक्सपेंस डेबिट हो जाएगा। कितनी अमाउंट से, 833.33 से। यहां पर डिस्क्रिप्शन आपकी आ जाएगी जी Depreciation फॉर, यहां पर जो आपने इसके Laptop का नाम था ये आपका आ गया। ये मैं इस Laptop के नाम को कॉपी कर लेता हूं और यहां पर आके पेस्ट कर लेता हूं Depreciation फॉर दिस। अब यहां पर जो है हमारी Depreciation आ गई और जो हमारा क्रेडिट हो जाएगा वो हमारी क्रेडिट हो जाएगी एक्यूमुलेटेड Depreciation. यहां पर accumulated depreciation computer equipment, computer equipment की एक्यूमुलेटेड Depreciation जो है वो हमारे पास यहां पे क्रेडिट हो जाएगी। और इस टेम्पलेट को जो है यहां पर मैं सेव कर लेता हूं। ये इस टेम्पलेट को जो है यहां पर मैंने सेव कर लिया है। तो यहां पर जो है क्या कहते हैं, अब ये हमारा टेम्पलेट जो है वो क्रिएट हो चुका है और अब ये स्केड्यूल्ड हो गया है। और इसकी जो डेट है पोस्टिंग की वो हमारी डेट कौन सी है, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2024 है। यानी अब हर मंथ को जो है ये जो जेवी है ये हमारा पोस्ट जो है क्या कहते हैं वो होता रहेगा। तो ये तो हमने अपनी Depreciation रिकॉर्ड की Straight Line Method से, जब हमारा Depreciation रेट जो है वो एक ही होता है। अब हम एक ऐसी एग्जांपल लेके चलते हैं जिसके अंदर हम Depreciation को रिकॉर्ड करेंगे Reducing Balance Method के थ्रू। तो अब हम यहां पर आ जाते हैं और यहां पर आके आप ये देखें, यहां पर मैं आता हूं और अब ये मेरे पास एक एग्जाम्पल है कि मैं एक व्हीकल परचेज कर रहा हूं लग्जरी मोटर्स लिमिटेड से, ठीक है। और ये जो है ये उसकी इनवॉइस डेट है और ये जो है फर्स्ट जनवरी 2024 को और ये उसकी इनवॉइस है और ये जो है क्या कहते हैं सारी डिटेल्स हैं। अब मैं दो गाड़ियां जो है इस टाइम वो परचेज कर रहा हूं। जब आपको याद होगा कि मैंने शुरू शुरू के अंदर अपना चार्ट ऑफ अकाउंट बनाया था तो मैंने दो गाड़ियों को जो है वो ऐड किया था और आपसे बात की थी कि बाद में हम इन गाड़ियों को ऐड करेंगे। अब अकाउंट तो चार्ट ऑफ अकाउंट में हमारे पास इनके बने पड़े हैं। अब हमने सिर्फ और सिर्फ इनकी परचेज जो है वो रिकॉर्ड करनी है। यहां पर देखें पूरी डिटेल है कि इसकी यूनिट प्राइस 30,000 है ब्लैक वाले की और व्हाइट वाले की 32,000 है और ये जो है उसकी सारी की सारी डिटेल्स हैं जो कि हमें दी हुई हैं। अब हम क्या काम करते हैं, सबसे पहले हम जाके अपने बिल को जो है वो रिकॉर्ड करते हैं। आप ये देखें, यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि ये मैं चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर आया हूँ और चार्ट ऑफ अकाउंट में मैंने Motor Vehicle कॉस्ट के अंदर जो है ये दोनों पहले से ही ऐड किए हुए हैं जब मैंने अपने चार्ट ऑफ अकाउंट बनाए थे शुरू शुरू में। तो अब यहां पर मैं जाता हूं बिल पे और बिल में आने के बाद जो है सबसे पहले आप ये देखें मुझे ये दिया हुआ है लग्जरी मोटर्स लिमिटेड, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूं।
यहाँ पर मैंने इसको सेलेक्ट किया, मैं यहाँ पर आ गया। सप्लायर में आके मैंने लग्जरी मोटर्स लिमिटेड को जो है वो सेलेक्ट किया, लग्जरी मोटर्स लिमिटेड सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पर आके मैंने इसको सेव कर लिया। तो ये लग्जरी मोटर्स लिमिटेड का अकाउंट मेरे पास सेव हो गया है। अब यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर इसकी डेट है फर्स्ट जनवरी और इसके जो डेज हैं वो थर्टी हैं। तो यहाँ पर आके मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, डेट जो है वो फर्स्ट जन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर। यहाँ पर आके मैं फर्स्ट जन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर सेलेक्ट करता हूं और जो इसकी टर्म है वो थर्टी डेज की है। तो ये मेरे पास इसकी टर्म आ गई थर्टी डेज। और यहाँ पर जो इसका बिल नंबर है, बिल नंबर मेरे पास ये दिया हुआ है, यहाँ पर मैं इसको कॉपी करता हूं और यहाँ पर आके मैं इसको पेस्ट कर देता हूं। तो ये मेरे पास जो है क्या कहते हैं, अब ये रिकॉर्ड हो गया। अब आ जाता हूं मैं अगली डिटेल के ऊपर। सबसे पहला मैंने आइटम परचेज किया है मर्सिडीज का, ठीक है। तो ये थ्री जीरो सिक्स से मैंने एक अकाउंट बनाया था, ये ले, ये मैंने एक मर्सिडीज जो है वो परचेज की है, ठीक हो गया। अब ये वाली जो है ये इसका वी आई एन नंबर है, इसको उठा के जो है मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देता हूं और यहाँ पर आ जाता हूं। और इसकी अमाउंट जो है वो कितनी है, अमाउंट है इसकी थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ पर आके मैं लिख देता हूं थर्टी थाउजेंड अमाउंट और यहाँ पर जो इसका वैट है वो वैट हमारे पास है ट्वेंटी परसेंट। तो ये हमारे पास एक रिकॉर्ड हो गई। अगली चीज जो है वो हमारे पास जो है इसका वी आई एन नंबर ये है और वो है थ्री जीरो सिक्स बी और उसकी अमाउंट है थर्टी टू थाउजेंड। तो यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर आके मैं अपने दूसरे व्हीकल को जो है वो ऐड कर लेता हूं और यहाँ पर आ जाते हैं और इसकी अमाउंट है थर्टी टू थाउजेंड और यहाँ पर जो है वो ट्वेंटी परसेंट जो है वो वैट आ गया। तो ये मैंने जो है वो इनवॉइस रिकॉर्ड कर ली, बिल जो है वो रिकॉर्ड कर लिया अपना और इसकी जो टोटल अमाउंट है वो सेवेंटी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड है। आप ये देखें, ये इसकी बिल समरी भी आ रही है, total amount including VAT seventy four thousand four hundred. तो ये मैंने अपने बिल को जो है वो रिकॉर्ड कर लिया है। यहाँ पर मैं सेव एंड न्यू पे आ जाता हूँ और ये मेरे पास बिल जो है वो सेव हो गया है। अब मैं जब अपने चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर जाऊंगा तो मेरे पास ये दोनों व्हीकल्स की अमाउंट जो है वो आ रही होंगी। आप ये देखें, अब चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर जो है मेरे पास ये दोनों व्हीकल्स जो है वो ऐड हो चुके हैं। अब बात करते हैं इनकी Depreciation की। आप ये देखें, यहाँ पर अब मैंने जो है क्या कहते हैं एक एजम्पशन जो है वो सारी क्रिएट की है कि ये मैंने Depreciation ली है, ये जो है गाड़ियों की जो है वो सॉल्वेज वैल्यू है, पहली गाड़ी की सॉल्वेज वैल्यू सिक्स थाउजेंड है, दूसरी गाड़ी की सिक्सटी फोर हंड्रेड पाउंड है, ठीक हो गया। इसकी जो Depreciation मेथड है वो इसका Reducing Balance मेथड है और हर मंथ जो है, हर साल जो है ये थर्टी परसेंट के ऊपर जो है वो रिड्यूस होती है। तो ये हमारा Reducing Balance मेथड जो है वो आ गया है। अब यहाँ पर जो है ये Reducing Balance मेथड के थ्रू जो है वो हम अपनी Depreciation को जो है वो कैलकुलेट करेंगे और Depreciation कैलकुलेट करने का जो मेथड फॉर्मूला होता है Reducing Balance मेथड के ऊपर वो आपकी net book value multiply by depreciation rate जो है वो होता है।
इसका मतलब कहने का क्या है? इसका मतलब कहने का ये है कि 30 परसेंट आपकी एनुअल Depreciation है 12 मंथ्स की Depreciation है। इसका मतलब है कि पर मंथ की Depreciation आपकी 2.5 परसेंट जो है वो हो गई। तो अब यहाँ पर हम आते हैं और यहाँ पर आके मैंने आपकी पहली गाड़ी के लिए जो है, ये एक Depreciation का जो है, ये पूरा एक शेड्यूल जो है वो बनाया हुआ है, जो कि आपका चल रहा है जनवरी से लेकर दिसंबर तक और ये ऑनवर्ड्स इसी तरीके से चलता रहेगा। जैसे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि गाड़ी की वैल्यू थी थर्टी थाउजेंड और पर मंथ Depreciation थी टू पॉइंट फाइव परसेंट। तो जब आपने Depreciation ली तो वैल्यू Depreciation की वैल्यू बनी सेवन फिफ्टी और जो इसकी बुक वैल्यू बनी वो ट्वेंटी नाइन टू फाइव जीरो बनी। तो फरवरी ट्वेंटी फोर में इसकी बुक वैल्यू थी ट्वेंटी नाइन टू फिफ्टी, फिर इसके ऊपर आपने टू पॉइंट फाइव परसेंट लेना है जो कि सेवन थर्टी वन बना, फिर टू नाइन टू फाइव जीरो में से सेवन थर्टी वन माइनस हो जाएगा तो आपके पास जो बाकी अमाउंट बचेगी वो ये बनेगी और ये इसी तरीके से आगे कैरी फॉरवर्ड हो जाएगी and so on and so on. तो ये आपके पास पहली गाड़ी का शेड्यूल था, सेम एज इट इज. इसी तरीके से आपके पास दूसरी गाड़ी का शेड्यूल भी जो है वो यहाँ पर है। उसकी जैसे बुक वैल्यू आपके पास शुरू में थर्टी टू थाउजेंड है अमाउंट उसकी, और two point five percent depreciation eight hundred बन गई, और फिर आपने इसी तरीके से यहाँ से इस अमाउंट को माइनस किया तो ये थर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड आ गया और ये आगे कैरी फॉरवर्ड हो गया and so on and so on इसी तरीके से चलता रहा। तो अब ये हमने जो है एक टेबल जो है वो क्रिएट किया हुआ है जनवरी से लेकर दिसंबर तक का। मैं आपको इसके अंदर आपके फर्स्ट मंथ की Depreciation जो है उसको जो है वो रिकॉर्ड करके जो है वो दिखाऊंगा। जैसे सबसे पहले आपकी Depreciation रिकॉर्ड होगी जनवरी 2024 में। अब जैसे हमने Laptop के लिए एक रिकरिंग ट्रांजैक्शन बना ली थी, इसके लिए हम नहीं क्रिएट कर सकते क्योंकि हर मंथ इसकी Depreciation की अमाउंट जो होगी वो क्या होगी, वो अलग होगी। अब हम यहां पर आ जाते हैं और यहां पर आके अब हम जनरल एंट्री में आते हैं और जनरल एंट्री में आने के बाद सबसे पहली जनरल एंट्री जो है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को जो है वो पोस्ट होगी। यहां पर हम आ जाते हैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। सबसे पहले यहां पर हम लिखेंगे Depreciation एक्सपेंस। ये हमारे पास Depreciation एक्सपेंस आ गया। Depreciation एक्सपेंस में आके सबसे पहले हम क्या चीज लिखेंगे, यहां पर हम आ जाते हैं और यहां पर जो पहला Depreciation एक्सपेंस है वो सेवन फिफ्टी है पहली गाड़ी का, और दूसरी गाड़ी का Depreciation एक्सपेंस कितना है पहले मंथ का एट हंड्रेड है। तो यानी कि टोटल हमारे पास जो बन गया Depreciation एक्सपेंस वो बन गया वन डबल फाइव जीरो। तो ये हमारे पास जो है वो Depreciation एक्सपेंस बन गया। यहां पर अब हम लिख देते हैं आपकी description, depreciation expense for vehicle. ठीक हो गया, ये हमारे पास इसकी नरेशन आ गई। अब यहां पर आके एक्यूमुलेटेड Depreciation जो है वो हमने लेनी है। तो मैंने आपको पहले एक चीज बताई थी कि हम एक्यूमुलेटेड Depreciation, जैसे इस केस के अंदर आप देखें चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर कि आप अपनी एक्यूमुलेटेड Depreciation को जो है चाहें तो वो आप Motor Vehicle के अंदर भी डाल सकते हैं जिसका अकाउंट है थ्री वन सिक्स, और चाहें तो आप एक अलग अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हैं। मैं इस केस में आपको जो है वो एक अलग अकाउंट क्रिएट करके दिखाता हूं। मैं यहां पर ऐड न्यू के ऊपर आता हूं। ऐड न्यू पे आने के बाद जो है यहां पर अभी मेरे सामने एक स्क्रीन ओपन होगी। यहां पर आके अब मैं अकाउंट टाइप सेलेक्ट करता हूं। यहां पर जो मेरे पास अकाउंट टाइप है यहाँ पर हम आ जाते हैं और देखते हैं एक्यूमुलेटेड Depreciation, इसकी जो अकाउंट टाइप है वो टेंजिबल एसेट्स आएगी और जो डिटेल टाइप है वो एक्यूमुलेटेड Depreciation, एक्यूमुलेटेड Depreciation आएगी। तो यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर जो अकाउंट टाइप है वो हमारे पास आ जाएगी आपकी टेंजिबल एसेट्स, ठीक हो गया। और यहाँ पे जो डिटेल टाइप है, डिटेल टाइप हमारे पास आ जाएगी एक्यूमुलेटेड Depreciation, ये हमारे पास इसकी डिटेल टाइप आ गई। अब इसका जो नाम है वो नाम हमने क्या रखना है, सबसे पहले हम ये कह देते हैं कि ये सब अकाउंट है, ये किसका सब अकाउंट है, ये सब अकाउंट है एक्यूमुलेटेड Depreciation Motor Vehicle का। तो यहां पर हम आते हैं और यहां पर आके एक्यूमुलेटेड Depreciation Motor Vehicle इसको जो है वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहां पर आकर हमने इसका जो नेम रखना है, हमने इसका नेम क्या रखना है, एक्यूमुलेटेड Depreciation तो इसका नेम रहेगा ही और साथ इसकी जो है वो गाड़ी का नाम आ जाएगा। यहां पर हम आ जाते हैं और जो हमने एक गाड़ी थी उसका जो नाम है वो हम यहां पर लिख देते हैं। यहां पर हम आ जाते हैं और ये इस गाड़ी का नाम है, इसको हम यहां से कॉपी करते हैं, यहां पर करते हैं और ये इसको मैं इस नाम को यहां पर लिख लेता हूं और ये मैंने इस नाम को यहां पर लिख लिया और यहां पर आके मैं सेव एंड क्लोज पे क्लिक कर देता हूं। तो ये मेरे पास जो है अब एक एक्यूमुलेटेड Depreciation का जो है वो अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। तो यहां पर मैं आता हूं और यहां पर आके अब आप देखें मैं इस अकाउंट को जो है ये एक्यूमुलेटेड Depreciation का जो अकाउंट है इसको जो है यहां पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूं। ये मैंने इस अकाउंट को सेलेक्ट कर लिया और इसकी Depreciation जो है वो कितनी है, इसकी Depreciation है 750, ठीक हो गया। अब इसी तरीके से आके मैं दूसरा अकाउंट जो है, दूसरा अकाउंट यहां पर आके मैं क्रिएट करता हूं। यहां पर आता हूं और यहां पर आके जो है मैं एक ऐड न्यू अकाउंट करता हूं और अब मेरे पास जो गाड़ी है वो मेरे पास गाड़ी है ये वाली मर्सिडीज। मैंने यहां से इसको कॉपी करना है, 306B तो इसका कोड होगा, ठीक हो गया। यहां पर मैं आ जाता हूं और यहां पर आके इसी तरीके से यहां पर मैं अकाउंट टाइप में टेंजिबल एसेट्स के अंदर आता हूं और डिटेल टाइप में एक्यूमुलेटेड Depreciation के ऊपर आता हूं। ये मेरे पास सब अकाउंट है, किसका सब अकाउंट है, एक्यूमुलेटेड Depreciation Motor Vehicle का। इसका जो है ये मेरे पास सब अकाउंट है और यहां पर इसका जो नंबर मेरे पास है वो नंबर है मेरे पास 306B। पहले वाले में भी जब मैंने नाम इसका लिखा था तो यहां पर आके मैं इसका नाम लिख देता हूं और यहां पर आके इसको मैं कर देता हूं, क्योंकि 306B तो इसके साथ कोड जो है वो खुद ब खुद लग जाएगा। यहां पर आके मैं अब इसको सेव एंड क्लोज पे क्लिक कर देता हूं। तो यहां पर आके मैंने इसको सेव एंड क्लोज पे जो है वो क्लिक किया। अब यहां पर जो है आ रहा है another account is already using number 306B, यानी कि 306B पहले भी किसी ने यूज किया हुआ है। मैं यहां पर आता हूं और चार्ट ऑफ अकाउंट में आके देखता हूं कि Motor Vehicle का 316 है। तो ये मैंने पहला भी गलत अकाउंट क्रिएट किया था, उसको हम वहां से जाके एडिट करेंगे। तो इसका जो नाम है वो होगा 316B और यहां पर मैं सेव एंड क्लोज पे क्लिक कर देता हूं। तो ये मेरे पास अकाउंट जो है वो क्रिएट हो गया 316B।
ये मेरे पास अकाउंट क्रिएट हो गया और ये इसकी एक्यूमुलेटेड Depreciation है 800। अब सबसे पहले हम इसको सेव एंड न्यू पे क्लिक करेंगे और फिर चार्ट ऑफ अकाउंट पे जाके जो है इसको एडिट करेंगे जो हमने अभी अकाउंट क्रिएट किया है। ये आपको इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको साथ-साथ जो है वो सारी चीजों का आइडिया होता जाए कि हम कैसे अकाउंट क्रिएट करते हैं और मिस्टेकनली अगर कोई गलत कोड लिख देते हैं या गलत नेम लिख देते हैं तो उसे हम बाद में जाके एडिट कर सकते हैं। यहां पर मैं सेव एंड न्यू पे क्लिक करता हूं। यहां पर सेव एंड न्यू में क्लिक करने के बाद जो है मेरे पास ये जनवरी के मंथ की Depreciation जो है वो रिकॉर्ड हो गई है और इसी तरीके से जो टेबल के अंदर वैल्यूज आ रही हैं हर मंथ की Depreciation मैं वैसे रिकॉर्ड करता जाऊंगा। और अब यहां पर हम चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर आएंगे। चार्ट ऑफ अकाउंट के अंदर आके जो है हम एक दफा अपनी स्क्रीन को जो है वो रिफ्रेश करेंगे ताकि हमारा चार्ट ऑफ अकाउंट अपडेट हो जाए, जो भी हमने एंट्रीज की हैं उनको उनसे। तो आप यहां पर देखें अब ये हमारे पास चार्ट ऑफ अकाउंट जो है वो अपडेट होके आ गया है और ये देखें ये मेरे पास Motor Vehicle की एक्यूमुलेटेड Depreciation है जिसकी टोटल अमाउंट 1550 है, जिसमें से 800 एक कार की और 750 एक कार की है। अब आप देखें एक कार के साथ तो ये देखें 800 जिसकी Depreciation है, अकाउंट आ रहा है 316 बी और इसका पूरा नाम आ रहा है, लेकिन इसके साथ आप देखें कि इसका अकाउंट नंबर नहीं आ रहा। तो सबसे पहले मैं यहां पर आऊंगा और यहां पर आके इसको मैं एडिट कर लूंगा। यहां पर आके एडिट करने के बाद जो है इसको मैं सबसे पहले जो इसका अकाउंट नंबर है वो मैं लिखूंगा 316A और ये जो मैंने इसके साथ नंबर पहले से लिख दिया था इसका, ये यहां पर नहीं लिखते क्योंकि अकाउंट नेम के साथ नंबर नहीं लिखते, नंबर अलग से लिखते हैं, वो खुद ब खुद चार्ट ऑफ अकाउंट में लिखा हुआ आ जाता है। तो यहां पर आके मैं इसको सेव पे क्लिक कर देता हूं। यहां पर मैंने इसको सेव पे क्लिक किया और अब मेरे पास चार्ट ऑफ अकाउंट जो है वो दोबारा से अपडेट होके एक दफा शो हो जाएंगे। और आप देखें अब ये शो हुए हैं, तो ये देखें यहां पर अब ये 316 ए कोड आ रहा है, 316 बी कोड आ रहा है, 750 इसकी, 800 इसकी, टोटल 1550 और उसका टोटल जो है यहां पर मेरे पास एक्यूमुलेटेड Depreciation का जो है वो आ रहा है। तो ये हमारा एक ओवरऑल कॉन्सेप्ट था कि किस तरीके से हम अपनी Depreciation को जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं स्ट्रेट लाइन मेथड से भी और Reducing Balance Method के थ्रू भी, और किस तरीके से अगर हम चाहें तो एक्यूमुलेटेड Depreciation के लिए भी हर एसेट का एक अलग अकाउंट बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको व्हीकल के केस के अंदर बना के दिखाया, और Computer Equipment के केस में जिसमें मैंने Laptop ऐड किया था उसके अंदर मैंने उसकी एक्यूमुलेटेड Depreciation Computer Equipment के अकाउंट में ही रिकॉर्ड कर दी थी। तो ये हमारा ओवरऑल जो है एक Depreciation का टॉपिक था।